स्वागत है दोस्तों आप सबका यूट्यूब स्टडी चैनल्स में। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा परिषद ने आपका बारहवीं का एग्जामिनेशन डेट क्लियर कर दिया है। उसमें आपको चौदह अप्रैल को गणित का पेपर होने वाला है। उस गणित के पेपर में से आपका कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन को हमने कलेक्शन किया है, जो आपके परीक्षा के दृष्टि से बहुत ही इम्पोर्टेंट है। जैसे कि आप लोग जानते हैं कि अवकलन एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है परीक्षा में, चाहे गणित में। उस अवकलन से कुछ हम जब दो फलन गुणनफल के रूप में होगा, तब एक बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन लेकर आए हैं, जिससे आपका बेसिक भी क्लियर हो जाएगा, आपका क्वेश्चन भी समझ में आएगा। दूसरा है कि जब दो फलन भागफल के रूप में हो, तब कैसे हम अवकलन ज्ञात करते हैं। दोनों एक गुणा का रूप में है और एक भाग के रूप में है। दो फलन, एक फर्स्ट फलन, सेकेंड फलन। दो फलन गुणा के रूप में है और यहाँ पर दो फलन किसमें है, भाग के रूप में है, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है आपका परीक्षा की दृष्टि से। दूसरा बात, इस क्वेश्चन के करने के बाद हम समाकलन के कुछ दो तीन क्वेश्चन लेकर आए हैं, जो आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये ऐसे क्वेश्चंस हैं जो आपके परीक्षा में लगातार तीन वर्ष तक आया है। तीन वर्षों तक जो क्वेश्चन आपको लगातार किसी न किसी पेपर में मिला है आपको, वही क्वेश्चंस आज हम बताने वाले हैं। चलिए, इससे पहले आप ये, यदि आपको वीडियो अच्छा लगे तो आप सब्सक्राइब जरूर कर देना। चलिए आप बिना देर किए हुए क्वेश्चन नंबर पहले की तरफ देखते हैं। क्वेश्चन नंबर पहला है आपका, पहला क्वेश्चन है cos x cube into sine square x के पावर पाँच। इसको हम मान लेते हैं कि यह y बराबर cos x cube into sine square x के पावर पाँच। जैसे ये फर्स्ट फलन है और ये सेकेंड फलन है, तो फर्स्ट और सेकेंड के लिए आपको एक सूत्र होता है कि d by d x first into second. हम इसमें फर्स्ट को नोट कर देते हैं, सेकेंड का अवकलन तो d by d x second, first को नोट करते हैं, सेकेंड का अवकलन प्लस सेकेंड को नोट करते हैं और फर्स्ट का अवकलन। यही सूत्र है जिसका प्रयोग करके हम इस क्वेश्चन का सलूशन करेंगे। तो यहाँ से दोनों पक्षों में, दोनों पक्षों में x के सापेक्ष, x के सापेक्ष अवकलन करने पर, अवकलन करने पर आपका ये हो जाएगा d y by d x is equal to d by d x cos x cube into sine square x के पावर फाइव। यहाँ से सूत्र के माध्यम से जब सोल्यूशन करेंगे तो फर्स्ट को नोट कर देंगे कास एक्स क्यू, सेकेंड का अवकलन तो d by d x sine square x के पावर पाँच प्लस अब सेकेंड को नोट कर देंगे साइन स्क्वायर एक्स के पावर पाँच और d by d x first माने कास एक्स क्यू। देखिए फर्स्ट को नोट कर दिए सेकेंड का अवकलन प्लस सेकेंड को नोट कर दिए फर्स्ट का अवकलन। यहाँ से इसको तो नोट ही करना है कास एक्स क्यू। यहाँ से देखें ये साइन स्क्वायर एक्स की पावर पाँच है, हम पूरे साइन एक्स के पावर पाँच को साइन एक्स के पावर पाँच को एक्स माने और स्क्वायर को एन माने तो एक्स के पावर एन, एक्स के पावर एन में एन पहले आ जाता है तो दो आपका पहले आ जाएगा और दो एक्स होता है ना तो एक्स को क्या माने हैं साइन एक्स के पावर पाँच को एक्स माने हैं और एक कम कर देते हैं तो दो में से एक कम हो गया तो एक ही ना। और फिर जिसका माने हैं उसका अवकलन करते हैं तो माने हैं किसको साइन एक्स के पावर पाँच को अवकलन कर दिया गया, प्लस है तो प्लस, इसको तो नोटे करना है साइन स्क्वायर एक्स के पावर पाँच। यहाँ से ये कास एक्स क्यू को केवल एक्स क्यू को एक्स माने तो कास एक्स का अवकलन होता है माइनस साइन एक्स, एक्स के जगह पर एक्स का कितना है क्यू, और एक्स को क्यू को तो एक्स माने थे तो उसको माने थे, फिर से इसका अवकलन करेंगे तो d by d x x का क्यूब। यहाँ से इसको नोट करते हैं कास एक्स क्यू और ये हो जाएगा आपका दो साइन एक्स के पावर पाँच और इस साइन को अगर हम एक्स माने, साइन को एक्स चाहे नहीं नहीं, यहाँ से हम साइन एक्स के पावर पाँच को एक्स मान ले रहे हैं तो साइन एक्स का अवकलन हो जाएगा आपका कास एक्स, तो कास एक्स के जगह पर एक्स के पावर पाँच है और फिर एक्स के पावर पाँच का अवकलन करेंगे तो पाँच आपका पहले आ जाएगा और एक्स के पावर चार हो जाएगा। फिर प्लस है तो प्लस, प्लस माइनस चाहे तो क्या हो जाएगा माइनस, और ये आपका हो जाएगा साइन स्क्वायर एक्स के पावर पाँच और ये साइन एक्स क्यूब। यहाँ से थ्री पहले आ जाएगा एक्स स्क्वायर, एक घाते को कम हो जाती है तो एक्स का स्क्वायर। यहाँ से नोट करेंगे तो दो पाँचे दस, दस, इसको अब नोट कर दिया जाए तो एक्स के पावर चार हो जाएगा और ये आपका cos x cube cos x के पावर पाँच और ये बचेगा आपका साइन एक्स के पावर पाँच माइनस यहाँ से आपका बचेगा थ्री एक्स स्क्वायर और ये साइन एक्स स्क्वायर एक्स के पावर पाँच साइन एक्स क्यूब, और यही आपका आंसर हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर दूसरे की तरफ बढ़ते हैं। जो दूसरा आपका क्वेश्चन है वो है भागफल के रूप में। जब आपका दो फलन भागफल के रूप में होगा, इसका पहला क्वेश्चन है ई के पावर एक्स बटा में साइन एक्स। यहाँ से आप यदि मान लें इसको y बराबर, तो देखिए ये है फर्स्ट और ये है सेकंड, चाहे इसको अंश माने इसको हर माने, तो d बटा डी एक्स अंश बटा हर का अवकलन क्या होता है, तो देखिए क्या होता है डी बाई डी एक्स, तो हर को नोट करते हैं अंश का अवकलन माने डी बाई डी एक्स अंश माइनस, अब अंश को नोट करते हैं और हर का अवकलन, तो डी बाई डी एक्स हर बटा में होता है हर का स्क्वायर, हर का स्क्वायर। ये आपका फॉर्मूला है जो अंश बटा हर के रूप में है, इसी से ज्ञात करेंगे सूत्र का प्रयोग करके इस क्वेश्चन को। तो कह रहे हैं ना कि अंश नहीं, हर को नोट करते हैं, तो जब हर को नोट, ये हो जाएगा आपका d y by d x, माने एक्स के सापेक्ष कर रहे हैं, तो ये हर को नोट कर लेंगे साइन एक्स अंश का अवकलन, तो डी बाई डी एक्स अंश क्या है ई पावर एक्स माइनस, अब अंश को नोट करेंगे तो आपका ई के पावर एक्स हर, हर का अवकलन, तो डी बाई डी एक्स हर क्या है साइन एक्स है, अब बटा में हर का वर्ग, तो साइन एक्स का क्या हो जाएगा होल स्क्वायर। अब देखते हैं इक्वल टू, ये तो साइन एक्स को नोट ही करेंगे और d by d x e power x का तो ई पावर एक्स ही होता है ना अवकलन, माइनस है तो माइनस ई पावर एक्स को नोट ही करना है, साइन एक्स का अवकलन होता है कास एक्स, अब बटा में हो जाएगा आपका साइन स्क्वायर एक्स। यहाँ से दोनों में ई पावर एक्स है तो ई पावर एक्स अगर कॉमन कर लेते हैं तो हो जाएगा आपका sine x minus cos x बटा में साइन स्क्वायर एक्स, और यही आपका आंसर हो जाएगा। अब क्वेश्चन नंबर तीसरे की तरफ बढ़ते हैं। जो क्वेश्चन नंबर तीन है थोड़ा सा लंबा है, हाँ ये बहुत इंपॉर्टेंट, लेकिन ये लंबा प्रक्रिया है, आपको अधिक से अधिक ये चार मार्क्स का आएगा। क्वेश्चन नंबर तीन ये लंबा है इसलिए चार मार्क्स का होगा। साइन एक्स प्लस बी बटा में कास सी एक्स प्लस डी, यहाँ से ये भी अंश और हर के रूप में, तो पहले मान लें कि y बराबर साइन एक्स प्लस बी बटा में कास सी एक्स प्लस डी। यहाँ से क्या करेंगे, हर को नोट करते हैं, अवकलन करेंगे ना एक्स के सापेक्ष, तो d y by d x बराबर cos c x plus d, हर को नोट कर दिए, अंश का अवकलन तो डी बाई डी एक्स अंश है आपका sine A x plus B.
उसके बाद से माइनस, अब क्या करते हैं, अंश को नोट करते हैं, तो sine A x plus B और हर का अवकलन तो d by d x cos C x plus D, अब बटा में क्या हर का स्क्वायर, तो cos C x plus D का होल स्क्वायर। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए अब यहाँ से cos C x plus D को नोट कर देंगे और साइन इस पूरे को मानते हैं एक्स, तो साइन एक्स का अवकलन होता है कास एक्स, तो एक्स के जगह पर कितना है एक्स प्लस बी, और वही है ना जिसको मानते हैं उसको क्या करते हैं अवकलन, तो ए एक्स को ए एक्स प्लस बी को माने हैं, इसमें ए अचर पद है पहले आ जाएगा और एक्स का अवकलन एक हो जाएगा, बी का जीरो हो जाएगा, छोड़ देंगे, माइनस है तो minus sine x plus B को नोट करेंगे। आइए कास इस पूरे को मान लें एक्स, तो कास एक्स का अवकलन होता है माइनस साइन एक्स, तो माइनस साइन एक्स के जगह पर कितना है सी एक्स प्लस डी, और जिसको माने हैं उसका फिर से आपका अवकलन करना पड़ेगा, तो d by d x C x plus D. चलिए यहाँ से देखते हैं cos C x plus D, A को पहले लिख लें, a cos C x plus D into cos A x plus B, यहाँ से देखिए माइनस और माइनस क्या हो जाएगा आपका प्लस, और ये बन जाएगा sine A x plus B, और ये क्या बन जाएगा sine C x plus D, और यहाँ से जब अवकलन करेंगे सी अचर पद है पहले आ जाएगा, यहाँ लिख दे रहे हैं, एक्स का एक हो जाएगा डी का जीरो हो जाएगा, अब बटा में देखिए यहाँ पर बटा वाला छूट गया है, यहाँ पर लिख सकते हैं बटा का मतलब भागा cos C x plus D का होल स्क्वायर, उसी को नीचे लिख दे रहे हैं cos C x plus D, माने कास स्क्वायर लिख सकते हैं इसे, इक्वल टू, कुछ कॉमन नहीं ना है इसमें, कुछ कॉमन नहीं है तो इसको काम करें अलग अलग ले लें, अलग अलग ले लेंगे तो a cos C x plus D और ये cos A x plus B बटा में cos square C x plus D, plus है तो प्लस, इसको अब लिख लें sine x plus B sine C x plus D पूरा का बटा cos square C x plus D. देखिए यहाँ से सी एक्स प्लस एगो से एगो आपका कैंसिल हो जाएगा और ये बचेगा आपका cos एक्स प्लस बी बटा में cos C x plus D plus, अब देखिए cos C x plus D से आ, इसमें तो कुछ नहीं कटेगा, जब नहीं कटेगा तो आपका ये उसको नोट कर लेंगे। ए को देखिए इधर से एक साइन सी एक्स वाला है ना, तो इसको नोट कर ले पहले, साइन एक्स प्लस बी, आ देखिए इसमें से एगो साइन आ एगो कास आपका बन जाएगा टाइन, तो tan C x plus D, और यहाँ से आपका एगो नीचे कास बनेगा, ऊपर जाएगा तो sec C x plus D, और नीचे हो जाएगा आपका, नीचे तो कुछ नहीं बचेगा, यही आपका आंसर हो जाएगा। आज के इस वीडियो में बस केवल अवकलन, अगले कल की वीडियो में कुछ समाकलन करेंगे। धन्यवाद।